llb करने के बाद बेस्ट करियर ऑप्शंस क्या क्या हो सकते हैं?
देखिए, जैसे ही बात करियर की आती है, भविष्य की आती है, वैसे ही इज्जत, शोहरत, दौलत के साथ साथ रुतबा हर किसी को पसंद होता है। तो लॉ कंप्लीट करने का और लॉ करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि सारी उपलब्धियाँ आपको आसानी से हासिल हो सकती हैं। भारत में ऐसी कोई भी डिग्री नहीं है जिसको कंप्लीट करने के बाद आपके नाम के आगे विद्वान लगे।
या
तो सबसे मज़े की बात तो ये है कि जैसे ही आपकी llb कंप्लीट होती है वैसे ही आपके नाम के आगे विद्वान लगना शुरू हो जाता है।
लगना शुरू हो जाता है।
भारत में विद्वान सिर्फ दो ही लोगों के नाम के आगे लगता है, पहला तो जज, विद्वान जज, और दूसरा अधिवक्ता, विद्वान अधिवक्ता।
अच्छा। या
तो लॉ कंप्लीट करने के बाद ये उपलब्धि आपको आसानी से हासिल हो सकती है।
हो सकती है।
अगर हम करियर ऑप्शन की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा पसंदीदा, सबसे ज़्यादा सम्मानित नौकरियों में से एक जज यानी कि न्यायाधीश बनना। तो लॉ कंप्लीट करने के बाद आप जुडिशरी की तैयारी कर सकते हैं, जज बन सकते हैं।
या yes yes
उसके बाद sarkari vakil.
yes
sarkari vakil के पास इज्जत, शोहरत, दौलत सब कुछ तो होता ही है, और मज़े की बात यह होती है कि उसको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा केस तैयार करने में हार्ड वर्क नहीं करना पड़ता है, क्योंकि जो पुलिस होती है वह मामले को इन्वेस्टिगेट करती है, साक्ष्य सबूतों, गवाहों के बयान कलेक्ट करती है और सारी इन्वेस्टिगेशन कलेक्ट करने के बाद sarkari vakil को देती है।
yes yes yes.
तो इसीलिए sarkari vakil को बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
तो सर हम आपसे जानना चाहेंगे sarkari vakil kaise bante हैं? प्राइवेट वकील और sarkari vakil में कुछ अंतर होता है, क्या अंतर होता है, ये आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, sarkari vakil पे हम आएंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया कि sarkari vakil kaise bante हैं। sarkari vakil दो तरीके से बनते हैं, बनने का प्रोसेस क्या होता है, इस पे हम आएंगे।
हम्म,
और इसके पहले हम लॉ करने के बाद जो करियर ऑप्शन है इसको थोड़ा सा शॉर्ट में कंप्लीट कर देते हैं, उसके बाद sarkari vakil पे आते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो पहला तो आप जज बन सकते हैं, और दूसरा आप sarkari vakil बन सकते हैं, और तीसरा आप कानून के प्रोफेसर बन सकते हैं।
हाँ। या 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 या
llb कंप्लीट करने के बाद आप एलएलएम कर सकते हैं, मास्टर ऑफ लॉ।
या ला
तो मास्टर ऑफ लॉ करने के बाद आप कानून के प्रोफेसर बन जाएंगे।
अच्छा अच्छा।
नेक्स्ट है बड़ी-बड़ी कंपनियों में, बड़ी-बड़ी कंपनियों के लीगल सेक्टर में लीगल एडवाइजर की वैकेंसी टाइम टाइम पे निकलती रहती हैं। जैसे कि बैंक का एक लीगल सेक्टर होता है तो उसमें भी बैंक के पैनल लॉयर होते हैं, ऐसे बड़ी-बड़ी कंपनियों में होते हैं लीगल सेक्टर, तो उसमें आप लीगल एडवाइजर के रूप में अपना भविष्य बना सकते हैं।
हम्म, अच्छा अच्छा। बना सकते हैं। या
नेक्स्ट, साइबर लॉयर भी बन सकते हैं, क्योंकि आजकल ऐसा देखने को मिलता है कि साइबर क्राइम बहुत ही बढ़ते जा रहे हैं।
अच्छा, साइबर। हाँ, सोशल मीडिया के तहत।
साइबर जी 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 साइबर क्राइम से अभिप्राय जो ऑनलाइन अपराध हो रहे हैं, जैसे कि ईमेल के माध्यम से धमकी देना, डेटा चुरा लेना, हैकिंग, इस तरीके से अपराध बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
हाँ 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 हाँ, ऐसा हो रहा है, बहुत हो रहा है। हाँ।
तो इस तरीके से आप कंप्यूटर डिजिटल फॉरेंसिक एक्सपर्ट बन के आप इसमें अपना भविष्य बना सकते हैं। नेक्स्ट है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, महान्यायवादी, जो भारत सरकार की तरफ से भारत सरकार का पक्ष न्यायालय में प्रस्तुत करता है, तो आप एपीओ बन सकते हैं, असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर,
हाँ या
जो कोर्ट साहब के नाम से भी जाना जाता है, कुछ लोग sarkari vakil भी कहते हैं, जो सरकार की तरफ से पीड़ित का पक्ष न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करता है।
हाँ।
सैलरी भी बहुत अच्छी होती है, लगभग जज के बराबर की सैलरी होती है और मान सम्मान की तो बात ही क्या कहना। और जैसा कि हमने पहले ही बताया कि sarkari vakil जो होता है वो एक तरीके से एपीओ ही होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। पुलिस सा-, साक्ष्य सबूत, गवाहों के बयान सब कुछ इकट्ठा करके देती है एपीओ को, और एपीओ वही पक्ष न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत कर देता है। तो कोई भी केस तैयार करने में बहुत ज़्यादा हार्डवर्क उसको करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
नहीं।
लेबर लॉ में आप लेबर लॉयर बन सकते हैं, क्योंकि आजकल देखने को मिलता है कि जो कर्मचारी हैं उनकी समस्याएं और उनके अधिकार को देखते हुए लेबर लॉ बनाया गया।
या
आजकल बड़े-बड़े ठेकेदार देखते हैं कि लेबरों के हक और अधिकारों को मानने के लिए तैयार बैठे हैं, लेबरों के हक और अधिकार मर जाते हैं, लोगों की काफ़ी समस्याएं उत्पन्न हो जा रही हैं।
हम्म। समझ आ रही है।
लेबर बेचारा दबा सहमा रह जाता है, ठगा सा महसूस कर जाता है, क्योंकि बड़े-बड़े लोगों का उनसे लड़ तो पाएगा नहीं।
हम्म नहीं नहीं।
तो लेबर लॉ में भी आप अपना करियर बना सकते हैं, उसमें भी काफ़ी लोगों की दुआएं पा सकते हैं और पैसा तो अच्छा कमाएंगे ही।
बना सकते हैं। या या पैसे ही अच्छा कमाएंगे।
नेक्स्ट है आप क्रिमिनल लॉयर बन सकते हैं। लड़ाई झगड़ा, मारपीट, लूट, डकैती, तो इस तरीके की घटनाएं दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं।
या हम्म।
तो यदि आप एक अच्छे क्रिमिनल लॉयर बन जाते हैं तो लॉ करने के बाद आप एक क्रिमिनल लॉयर के रूप में भी अपना भविष्य बना सकते हैं।
बता देंगे। हम्म। बना सकते हैं।
सिविल लॉयर बन सकते हैं, जहाँ पे अनुतोष या अधिकार की बात की जाए, घर की लड़ाई, मेड़ की लड़ाई, बंटवारे की लड़ाई, नाना प्रकार की समस्याएं होती, लोग सदियां गुजर जाती हैं, पता न गए बाबा ने मुकदमा किया और पोते के ज़माने में जो है फैसला आ रहा है।
अच्छा हम्म। या हाँ।
तो यदि आप एक अच्छे सिविल लॉयर बन जाते हैं तो लॉ कंप्लीट करने के बाद एक अच्छे सिविल लॉयर बन सकते हैं और इसमें भी काफ़ी लोगों की दुआएं मिल सकती हैं।
बन सकते हैं।
और जो कुछ हमने पहले बताया, इज्जत, शोहरत, रुतबा, दौलत, सब कुछ तो मिलेगा ही मिलेगा।
ये सब तो मिलेगा ही। हाँ।
फैमिली लॉयर बन सकते हैं आप।
या
अक्सर ऐसा देखने और सुनने को मिलता है, घरेलू हिंसा, दहेज प्रथा जैसी समस्याएं दिन पर दिन बढ़ती चली जा रही हैं।
बहुत बढ़ती जा रही है।
इसमें लोगों के परिवार तबाह हो जाते हैं।
या हाँ।
जानकारी के अभाव में जो लोग कभी केस, कचहरी, थाने का कभी मुंह नहीं देखे हैं, लेकिन घरेलू हिंसा, दहेज प्रथा जैसी जो समस्याएं दिन पर दिन उत्पन्न हो रही हैं तो लोगों के पूरे परिवार तबाह हो जा रहे हैं।
गए ही नहीं है।
तो यदि आप एक अच्छे फैमिली लॉयर बन जाते हैं तो ऐसे लोगों की आप मदद करके ढेर सारी दुआएं ले सकते हैं और सारा कुछ आप हासिल कर सकते हैं।
हाँ। यस।
उसके बाद यदि आप राजनीति में अपना करियर बनाने के लिए इच्छुक हैं, राजनीति में जाना चाहते हैं, लॉ कंप्लीट करने के बाद जाएंगे तो थोड़ा सा बेहतर होगा, क्योंकि राजनीति में भी अगर लॉ करने के बाद आप जाएंगे तो कानून की बहुत अच्छी जानकारी हो जाएगी और लॉ करने में कानून की अच्छी जानकारी के साथ अच्छा बोलना भी आपको आ जाएगा।
हाँ। यही। या सबसे हम्म
फिर अगर राजनीति में जाएंगे तो सफलता के चांस आपके बढ़ जाएंगे।
बढ़ जाएंगे बिल्कुल।
और जब नहीं कुछ मिलता है लास्ट में तो आप अधिवक्ता के रूप में किसी भी न्यायालय में प्रैक्टिस तो कर ही सकते हैं।
कर सकते हैं।
तो कहने का मतलब कि आप अनएम्प्लॉयमेंट यानी कि बेरोजगार नहीं रह सकते हैं। यदि आपने लॉ कंप्लीट कर लिया है तो कहीं ना कहीं आप सेटल हो जाएंगे। तो लास्ट में आप अधिवक्ता के रूप में तो प्रैक्टिस कर ही सकते हैं।
सेटल हो कर ही सकते हैं।
अब हम आपके क्वेश्चन पे आते हैं, sarkari vakil kaise bane।
या या कैसे बने?
तो sarkari vakil दो तरीके के होते हैं।
अच्छा।
पहला तो जैसे हमने बताया था अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, महान्यायवादी, दूसरा एडवोकेट जनरल महाधिवक्ता, और तीसरा एपीओ।
हाँ। या या या
तो इसको हम यूँ समझें तो भारत में न्याय प्रदान करने के लिए न्यायालयों को तीन भागों में विभाजित किया गया है, उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय और जिला न्यायालय।
विभाजित किया न्यायालय
उच्चतम न्यायालय मतलब माननीय सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय मतलब माननीय हाई कोर्ट, और जिला न्यायालय मतलब माननीय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट।
या हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट
तो जो उच्चतम न्यायालय होता है उसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं, जो उच्च न्यायालय के हाई कोर्ट होता है उसमें एडवोकेट जनरल होते हैं, और जो जिला न्यायालय होता है उसमें एपीओ होते हैं।
या या चलो होते हैं। एक ही होते हैं अच्छा।
तो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय में जो sarkari vakil के मैक्सिमम पद होते हैं, अब जैसे कि न्यायालय में एडवोकेट जनरल जो महाधिवक्ता होते हैं उनके नीचे 336 पद होते हैं।
हाँ। या अच्छा। या तीन सौ छत्तीस।
जैसे advocate general, additional advocate general, सीएससी यानी कि चीफ स्टैंडिंग काउंसिल, फिर एडिशनल चीफ स्टैंडिंग काउंसिल, फिर स्टैंडिंग काउंसिल, ब्रीफ होल्डर, इस तरीके से बहुतायत पद होते हैं।
या या या
I think 336 पद होते हैं।
अच्छा अच्छा।
तो ये सरकार नियुक्त करती है। जब तक सरकार रहती तब तक ये रहते हैं, उसके बाद दूसरी सरकार आती है तो अपने तरीके से इनकी भर्ती होती है।
हाँ। तो या
असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर, समय समय पर वैकेंसी निकलती हैं, प्री एग्जाम होता है, मेंस एग्जाम होता है, उसके बाद इंटरव्यू होता है।
अच्छा अच्छा। अच्छा। हाँ।
तो जैसे पीसीएसजे की वैकेंसी निकलती है जज का एग्जाम देने के लिए, सेम वही पैटर्न होता है एपीओ के लिए।
अच्छा। अच्छा।
तो ये परीक्षा पास कर लेते हैं, प्री, मेंस, फिर इंटरव्यू, उसके बाद आप जो है असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर के पद पर नियुक्त हो सकते हैं।
हाँ। हो सकते हैं।
तो आशा करता हूँ कि आप बेहतर जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और अच्छे से समझ भी होंगे।
बहुत ही बहुत ही अच्छी। सर ने बहुत ही अच्छी तरीके से बताया बेस्ट करियर ऑप्शंस जो llb करने के बाद आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा सुनहरा भविष्य बना सकते हैं llb करने के बाद। तो सर का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने इतनी अच्छी तरीके से समझाया।